Hey guys, welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, बात करेंगे उनतीस जुलाई 2020 से रिलेटेड जो current affairs बने हैं उसके बारे में। उसके बारे में अपन हिंदी से related most important question answer और पर्यावरण अध्ययन के बारे में भी अपन बात करेंगे। तो देखिए सेशन शुरू करते हैं। F M C G company I T C ने अभी हाल ही में किस मसाला कंपनी का 2150 करोड़ रुपए में अधिग्रहण किया है? वो कौन सी मसाला कंपनी है जिसका अधिग्रहण एफ एम सी जी ने किया है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। उस कंपनी का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में है, आपकी जानकारी के लिए बता दूं। और उस कंपनी का नाम क्या है? Sunrise fruits. ऑप्शन फर्स्ट क्या होगा इसका? करेक्ट आंसर होगा। एक्सॉन को पीछे छोड़कर मुकेश अंबानी की जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है वो दुनिया की कौन से नंबर की एनर्जी कंपनी बन गई है? एक्सॉन को पीछे छोड़कर मुकेश अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्रीज़ दुनिया की कौन से नंबर की एनर्जी कंपनी बन गई है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर होगा दूसरे नंबर की एनर्जी कंपनी बन गई है। इस वर्ष रिलायंस के जो शेयर हैं उसमें कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है? 46% की बढ़ोतरी होने के साथ में ये दूसरे नंबर के ऊपर पहुंच गई है और एक्सॉन को पीछे छोड़ दिया है। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान जिनका नाम है विराट कोहली, उनके इंस्टाग्राम के ऊपर कितने करोड़ फॉलोअर्स वाले ये पहले भारतीय बन गए हैं? ये पहले भारतीय हैं जिनके इंस्टाग्राम अकाउंट के ऊपर कितने फॉलोअर हैं? 7 करोड़ फॉलोअर्स हो गए। अगर ओवरऑल पूरी दुनिया की बात करें तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो के एक नंबर पर हैं फॉलोअर, दूसरे नंबर पर लियोनेल मेसी के हैं, तीसरे नंबर पर नेमार के हैं और चौथे नंबर पर विराट कोहली के हैं 7 करोड़ फॉलोअर्स। तो ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। फिर देखो बॉलीवुड की एक्ट्रेस कुमकुम, इनका भी हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में निधन हो चुका है ये बताना है। एक्ट्रेस कुमकुम, इनके द्वारा मदर इंडिया फिल्म है वो आई थी, आर पार नाम की मूवी आई थी जिसमें इन्होंने अभिनय किया था, सीआईडी नाम की मूवी आई थी जिसमें कुमकुम ने अभिनय किया था। तो कितने वर्ष की उम्र में इनका निधन हो चुका है? फिलहाल 86 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो चुका है। ताइवान की सबसे बड़ी स्टॉक कंपनी जिसका नाम है टीएसएमसी, उसकी वैल्यूएशन में 2 दिन में रिकॉर्ड कितने बिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है? ताइवान की सबसे बड़ी स्टॉक कंपनी टीएसएमसी की वैल्यूएशन में 2 दिन में कितने बिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है? तो देखिए 72 बिलियन डॉलर का इजाफा हुआ है, जो कि मुकेश अंबानी की रिलायंस जियो है उसकी वैल्यूएशन से भी काफ़ी ज़्यादा है, 72 बिलियन डॉलर। एसबीआई कार्ड और किसने मिलकर अभी हाल ही में एक नया रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? एसबीआई कार्ड ने किसके साथ में मिलकर अभी हाल ही में एक नया रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो इसका आंसर होगा I R C T C, I R C T C option third इसका आंसर होगा। लोगों तक मौसम की जानकारी पहुंचाने के लिए सरकार ने कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? लोगों तक मौसम की जानकारी पहुंचाने के लिए सरकार ने कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? मौसम नाम से या फिर संयम योग, वेदर या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए उस एप्लीकेशन का नाम क्या है? मौसम। तो ये गूगल प्ले स्टोर के ऊपर और आईफोन का ऐप स्टोर के ऊपर भी ये उपलब्ध है, दोनों के ऊपर। 29 जुलाई को पूरे विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? 29 जुलाई को पूरे विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व हाथी दिवस, विश्व मोर दिवस, विश्व बाघ दिवस या फिर विश्व नदी दिवस? पूरे विश्व भर में 29 जुलाई को तो कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है, जिसको अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के नाम से भी जाना जाता है। खराब व्यवहार, मिसमैनेजमेंट की वजह से किस क्रिकेट बोर्ड के सीईओ लुत्फुल्लाह है स्टेनिकजई को बर्खास्त कर दिया है? खराब व्यवहार की वजह से इनको बर्खास्त कर दिया है। कौन से क्रिकेट बोर्ड? तो देखिए इसका आंसर होगा Afghanistan cricket board, option second इसका आंसर होगा। फिर आपको नेक्स्ट देखा है, निम्न में से किस देश की 5 महिलाओं को टिकटॉक का इस्तेमाल करते हुए समाज का माहौल खराब करने के ऊपर दो-दो साल की सजा सुनाई गई है? अच्छी बात है कि इंडिया में ये टिकटॉक बैन हो गया, वरना पता नहीं इंडिया में कितने लोगों को सजा होती। तो कौन से देश की वो 5 महिलाएं हैं जिनको टिकटॉक का इस्तेमाल करते हुए समाज का माहौल खराब करने पर दो-दो साल की सजा सुनाई गई? ऑस्ट्रेलिया, जापान, मिस्र या फिर चीन? तो देखिए मिस्र क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। और इनके ऊपर जुर्माना भी लगाया गया है, 3 लाख इजिप्शियन पाउंड का जुर्माना लगाया है। अगर इनमें इंडियन रुपीज़ की बात करें तो 41 लाख रुपए का इन महिलाओं के ऊपर जुर्माना लगाया गया है। तो मिस्र क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए अपन बात करते हैं हिंदी से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो पहला क्वेश्चन आपको समास से रिलेटेड दे रखा है, परमानंद जो शब्द है उसमें कौन सा समास है? परमानंद शब्द में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास या फिर तत्पुरुष समास। तो परमानंद के अंतर्गत कौन सा समास है? कर्मधारय समास है। ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। स्वर संधि का उदाहरण इन चार में से कौन सा है वो आपको बताना है। स्वर संधि का उदाहरण संयोग में स्वर संधि है या फिर मनोहर में, नमस्कार में या फिर पवन में। स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है इन चारों में से? तो इन चारों में से स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है? पवन है। और पवन में भी कौन सी संधि है? अयादि संधि है। स्वर संधि का जो उपभेद है अयादि संधि, वो इस पवन के अंतर्गत है। फिर निस्तेज का संधि विच्छेद आपको बताना है। निस्तेज का संधि विच्छेद कौन सा होगा? नी धन तेज या बड़ी नी धन तेज, निस धन तेज या फिर नी धन तेज। निस्तेज का संधि विच्छेद कौन सा होगा? तो इनमें से कौन सा होगा? निही धन तेज। ऑप्शन फर्स्ट क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन आपको देखा है, लुंठित व्यंजन के नाम से किसको जाना जाता है? ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लुंठित व्यंजन के नाम से इन चारों में से किसको जाना जाता है? ख को, प, र या फिर श को। लुंठित व्यंजन, तो लुंठित व्यंजन इनमें से कौन सा है? र जो साउंड होती है, र व्यंजन, उसको लुंठित व्यंजन के नाम से जाना जाता है। फिर अक्षय ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? अक्षय जो ध्वनि है वो किसके अंतर्गत आती है? अक्षय क्या अपने आप में एक मूल स्वर है? अक्षय एक घोष वर्ण है? अक्षय एक संयुक्त वर्ण है या अक्षय एक तालव्य वर्ण है? तो अक्षय किसके अंतर्गत आता है? संयुक्त वर्ण के अंतर्गत अक्षय आता है, जिसमें क धन और क्षय से मिलकर बना हुआ होता है अक्षय। फिर आपको बताना है पर्यावरण अध्ययन के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है, जिसमें आपको बताना है कि निम्नलिखित क्षेत्रों में पानी कहाँ पर गैस, तरल और ठोस के रूप में उपलब्ध होता है।
वो कौन सी जगह है जहां पर पानी गैस के रूप में भी होता है, तरल के रूप में भी होता है और ठोस के रूप में भी होता है? ओजोन स्फीयर में, स्थलमंडल में, जीवमंडल में या फिर हाइड्रोस्फीयर में? तो देखिए इसका आंसर होगा हाइड्रोस्फीयर में। हाइड्रोस्फीयर में पानी जो होता है वो गैस में, तरल में और ठोस के रूप में उपलब्ध होता है। फिर नेक्स्ट आपको दे रखा है कौन सा तत्व है स्थलमंडल में सबसे बड़ा घटक है? कौन सा तत्व है स्थलमंडल में सबसे बड़ा घटक है? ऑक्सीजन, सिलिकॉन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर एल्यूमिनियम। स्थलमंडल के अंतर्गत कौन सा तत्व सबसे बड़ा घटक है? तो ऑक्सीजन क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट बताना है भारत का सबसे पुराना एनजीओ आधारित संरक्षण अनुसंधान कौन सा है? भारत का सबसे पुराना एनजीओ आधारित संरक्षण अनुसंधान संस्थान कौन सा है? नई दिल्ली वाला, मुंबई वाला या फिर कोयम्बटूर सलीम अली केंद्र या भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण? तो मैंने ये क्वेश्चन आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था कि Mumbai natural history society Mumbai जो है वो भारत का सबसे पुराना एनजीओ आधारित संरक्षण अनुसंधान संस्थान है। तो इसको आप ध्यान में रखना, इंपॉर्टेंट है ये। विश्व में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? विश्व में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड है, जलवाष्प है, सल्फर डाइऑक्साइड है या फिर ओजोन है? विश्व में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड अगर आप सोच रहे हैं या फिर सल्फर डाइऑक्साइड अगर आप सोच रहे हैं, ओजोन है, तो ये तीनों ही गलत हैं। जलवाष्प क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनको कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने वाले व्यक्तियों को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? इंदिरा गांधी पर्यावरण पुरस्कार, मेदिनी पुरस्कार, अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार या पीताम्बर पंत राष्ट्रीय पुरस्कार? तो देखिए इसका आंसर होगा अमृता देवी बिश्नोई पुरस्कार और अमृता देवी के नाम पर ही इस पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। अब देखिए अपन बात करते हैं कुछ हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो गेहूं का तत्सम शब्द कौन सा होता है? गेहूं का तत्सम शब्द कौन सा होता है? चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं और गेहूं का तत्सम शब्द जो होता है उसका नाम क्या होता है? गोधूम होता है। गोधूम को बोलते हैं इसको। ऑप्शन थर्ड इसका आंसर होगा। पीपर पात सरस मंडोला, इस वाक्य में कौन सा अलंकार है? पीपर पात सरस मंडोला वाक्य में कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा है, अतिशयोक्ति है, उपमा है या फिर यमक अलंकार है? तो पीपर पात सरस मंडोला इस वाक्य में कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। निम्न में पुल्लिंग शब्द का आपको चयन करना है। पुल्लिंग शब्द इनमें से कौन सा है? दही, चाय, शिकंजी या लस्सी? पुल्लिंग शब्द तो देखिए लस्सी है वो तो क्या है? स्त्रीलिंग है। शिकंजी भी क्या है? स्त्रीलिंग है। चाय का ओबीसी आपको पता है स्त्रीलिंग है, लेकिन दही क्या है? एक पुल्लिंग शब्द है। ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखा है इंद्रिय का विशेषण होगा। इंद्रिय जो शब्द है उसका विशेषण शब्द कौन सा होगा ये आपको बताना है। इंद्रियां, इंद्रिय, इंद्रिय या इंद्री।
इंद्रिय का विशेषण शब्द कौन सा होगा? तो इसका आंसर कौन सा होगा? इंद्रिय शब्द होगा। ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट आपको देखा स्त्रीत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। स्त्रीत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? यहाँ पर स्त्री के अंतर्गत अलग होगी, स्त्री के अंतर्गत जातिवाचक संज्ञा होगी, लेकिन स्त्रीत्व, स्त्रीत्व में कौन सी संज्ञा है? ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर भाव का बोध हो रहा है, ममत्व है, ठीक है, स्त्रीत्व है, ये जो होता है भाव का बोध होता है, और यहाँ पर भाववाचक संज्ञा का ये उदाहरण है। ऑप्शन सेकंड क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से काफी कुछ जानने को मिला होगा। And for the time being this is the complete analysis of the video and thanks for listening. As always God bless you all.